आप भी अपने घर की छत पर इस तरह से टमाटर ग्रो करना चाहते हैं, बट आपको ये कंफ्यूजन है कि इसे किस तरह से उगाया जाता है, क्या बीजों के माध्यम से इसे लगाया जाता है या फिर पौधों के माध्यम से। तो चलिए जानते हैं सारी चीज़ों को वन बाय वन करके कि किस तरह से सॉइल मिक्सचर तैयार करना है और किस तरह से पौधों को लगाना है या फिर बीजों को।
मित्रों, आज का ये हमारा वीडियो बेस्ड है हमारे डियर सब्सक्राइबर्स के कमेंट पे, जो कि ये जानना चाहते हैं टमाटर के पौधों को किस तरह से ग्रो करें, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि किस तरह से टमाटर के पौधों को लगाया जाए और क्या इन्हें छोटे पॉट में लगाया जाता है या फिर बड़े पॉट में, और सॉइल मिक्सचर किस टाइप का होना चाहिए। और साथ में ये भी जानेंगे कि टमाटर के हमने पौधे लगाने हैं या फिर बीज से ही उन्हें उगाना है। तो सबसे पहले टमाटर उगाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक टमाटर की, जो कि देखिए सड़ चुका है। तो मैं इसी टमाटर का प्रयोग करूँगी। आपके पास कोई अच्छा खासा टमाटर है आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। मेरे पास यही था सड़ा सा, मैं इसका प्रयोग कर रही हूँ। तो इसे क्या करना है, कट कर लेना है। बस इसे बीच में से कट कर लेंगे और इसके जो बीज है उनको निकाल लेंगे। और देखिए कुछ इस प्रकार से इसके बीज होते हैं जिन्हें मैंने निकाल लिया है। ये टमाटर कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो चुका था, जिसकी वजह से ये पिचक गया और उसके बीज कुछ इस प्रकार से बाहर आ गए हैं। अब ये बीज जो हैं मैंने धो लिए हैं पानी से, ताकि इसके रस के कारण इन बीजों में फंगस ना लग जाए और कहीं हमारा बीज खराब ना हो जाए। और यहाँ पर हमारा बीज भी तैयार हो गया। अब हम इसकी बुआई कर लेंगे। अब हम इन टमाटर के बीजों को लगाने के लिए यहाँ पर प्रयोग करेंगे इस बढ़िया से सॉइल मिक्सचर का, जिसमें 60% गार्डन सॉइल है, 20% सैंड, 30% हम यहाँ पर प्रयोग करेंगे इस गोबर के उपले का, जिसके इस तरह से खाद बनाई जाती है और इसमें भरपूर मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है, जो कि बीजों को पौधा बनने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। तो अब जल्दी से इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो हमने बीजों से पौधा उगाना है, तो बीजों से पौधा उगाने के लिए हम प्रयोग करेंगे इस प्रकार के पॉलीथीन बैग का, जिसमें आसानी से कोई भी पौधा उगाया जा सकता है बीजों की मदद से। तो पहले हम इनमें सॉइल मिक्सचर को डाल लेंगे। सॉइल मिक्सचर डालने के बाद बीज निकाले हैं हमने टमाटर से, इनको इस तरह से डाल देंगे, अच्छे से बिखेर के डाल दें। आप जितने पौधे उगाना चाहते हैं उतने बीजों को लगा सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये भी टमाटर के पौधे हैं जिन्हें मैंने इसी विधि द्वारा उगाया था। टमाटर को कट किया था और उसमें से उनके बीजों को निकाल कर इस तरह से टूटी हुई टोकरी में नर्सरी इनकी तैयार कर ली थी तो भी इनका टाइम हो चुका है। अब हम इन्हें थोड़े ही दिनों में ट्रांसप्लांट कर देंगे। और साथ में यहाँ पर मैंने बैंगन की नर्सरी भी उगाई थी, साथ में धनिया मतलब मैंने सात प्रकार की नर्सरी लगाई थी। सात प्रकार के ये वो वाले बीज हैं जो कि हमारी रसोई घर में पाए जाते हैं, जिन्हें हम आसानी से घर में ही ग्रो कर सकते हैं। तो उनमें हमारा टमाटर भी था, इसलिए मैंने इसकी भी नर्सरी लगा दी थी। तो इसी प्रकार से मैंने यहाँ पर इन बीजों को भी लगा दिया है। अब हम इन पे एक लेयर मिट्टी की चढ़ा देंगे, इन बीजों को कवर कर देंगे इस तरह से। और बीजों को लगाने के बाद देखिए अब हमारे बीज भी कवर हो गए हैं। अब हम इसमें प्रयोग इसमें प्रयोग करेंगे गोबर के इस लिक्विड फर्टिलाइज़र का। इस फर्टिलाइज़र में अब भरपूर मात्रा में नाइट्रोजन है, जो कि इन बीजों को पौधा बनने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। इसलिए मैं हर एक पौधे में, हर एक पॉट में, हर एक पौधे में इसी फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करती हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर टमाटर के बीजों को लगाने की प्रक्रिया समाप्त हो चुकी है। आप जो ये बड़े-बड़े टमाटर के पौधे देख रहे हैं, तो ये मैंने इसी प्रकार से उगाए थे। तो अब हम इनको रख देंगे यहाँ पर शेडी एरिया में, क्योंकि आजकल धूप काफ़ी ज़्यादा पड़ती है, जिसके कारण पौधों बीजों को कोई असुविधा ना हो, इसलिए हम इसे छाया भरे स्थान में रख देंगे। और थोड़े ही दिनों में आपके भी कुछ इसी प्रकार से टमाटर के पौधे तैयार हो जाएंगे। फिर जब इस प्रकार से पौधे तैयार हो जाएं तो उनको किसी बड़े पॉट में ट्रांसप्लांट कर दें, क्योंकि टमाटर के पौधे की जो जड़ें होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा फैलती हैं। अगर आप इसे छोटे पॉट में लगाओगे तब जड़ें जो हैं अच्छे से फैल नहीं पाएंगी, जिसकी वजह से आपका जो पौधा है वो अच्छे से ग्रो नहीं करेगा। इसलिए मेरा सजेशन आप सबको यही है कि जैसे ही आपके बीज पौधे का रूप ले लें, उसके बाद उनको बड़े-बड़े पॉट्स में ट्रांसप्लांट कर दें। और वीकली आप गोबर की खाद का इस्तेमाल करते रहें, क्योंकि गोबर की खाद क्या करती है, पत्तों का निर्माण करती है। उसी की वजह से हमारा ये जो पौधा है इतना ज़्यादा ग्रो हो गया है, तो उसका भी इस्तेमाल करते रहें। और आप भी फिर इसी तरह से आसानी से घर में ही टमाटर ग्रो कर सकते हैं। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और कमेंट ज़रूर कर दें। चलिए फिर मिलते हैं कल ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव और अमेजिंग वीडियो के साथ। तब तक राधे राधे।